दोस्तों आज हम उगाने वाले हैं कुछ इस तरह का करेला का पौधा तो सबसे पहले हम एक कटी हुई बोरी लेंगे और उसको टायर की माप का काट कर टायर में उसे चिपका देंगे उसके बाद बोरी में छेद करके टायर को काट लेंगे और एक बोतल में छेद करके टायर के बीच में उसे रख देंगे फिर टायर में मिट्टी भरकर उपर से मूंग फली का छिलका उसमें डाल देंगे और उसे मिट्टी से ढख देंगे उसके बाद करेले के पौधों को टायर में लगा कर उसमें बांस की डंडी लगा देंगे और उनके बीच में लोहे की रिंग लगा कर बांथ देंगे और कुछ इस प्रकार का मचान बना कर तयार कर देंगे फिर मचान में रस्सी लगाकर पौधे में उसे बांथ देंगे और वेस्ट पड़े सबजियों और फलों के छिलकों में बीर मिलाकर डिब्बे में उसे डाल देंगे उसके बाद 20 दिन बाद आप देखेंगे कि हमारे पौधे मचान पर फैल चुके हैं और अब हम डब्बे में जैविक खाद डाल कर उसमें पानी भर देंगे फिर 28 दिन बाद हम एक फूल तोड़कर पौधों में पौलिनेशन कर देंगे और 35 दिन बाद हम पौधों पर कीट नाशक दवा का छिड़काव कर देंगे उसके बाद 42 दिन बाद आप देखेंगे कि हमारे पौधों में करेले लगकर तयार हैं